आज हम बनाएँगे बेसिक vanilla sponge cake. ये खाने में बहुत टेस्टी होता है। आप इसे आइसिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो या टी टाइम के साथ भी खा सकते हो। ये बनाने में भी बहुत इजी है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 200 ग्राम मैदा लिया है। अगर आप कप से मेजर करें तो ये दो कप मैदा होता है। एक कप यहाँ मैंने दूध लिया है। Three fourth cup condense milk लिया है। थ्री टेबल स्पून बटर लिया है रूम टेम्परेचर पर। Half tablespoon vinegar, half teaspoon baking soda, one and half teaspoon baking powder, one third cup powder sugar, one fourth cup oil and one teaspoon vinegar. आज हम केक कढ़ाई में बनाएँगे, इसलिए पहले कढ़ाई प्रीहीट करने के लिए हम रख देंगे। यहाँ मैंने सॉल्ट डाला है, ये मैंने कई बार यूज़ किया है, इसलिए इसका कलर चेंज हो चुका है। यहाँ मैंने एक स्टैंड रख दिया है, अब इसे ढक के जब तक हमारा बैटर रेडी होता है तब तक ओवन प्रीहीट हो जाएगा। सेकेंड स्टेप होती है हमारी cake tin रेडी करना। ये केक बनाने के लिए मैंने आठ इंच का cake tin लिया है। इसमें नीचे मैंने बटर पेपर लगा दिया है, ऊपर से थोड़ा बटर लगा के ग्रीस कर लिया है। अब इसे हम साइड में रख देंगे। यहाँ मैंने एक बाउल ले लिया है। अब हम इस इस बाउल में सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स करेंगे। देखिए, यहाँ मैंने 200 ग्राम मैदा लिया था। अब 200 ग्राम मैदा में से हमें क्या करना है, टू टेबल स्पून साइड में कर लेना है, मतलब माइनस कर देना है। ये हो गया वन टेबल स्पून, ये हो गया टू टेबल स्पून। ओके, अब हम इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून cornflour. यहाँ देखिए मैंने cornflour ले लिया है, ये ऐड कर देंगे हम। ये वन टेबल स्पून हो गया और ये हो गया two tablespoon. Two tablespoon हमें मैदा माइनस करना है और टू टेबल स्पून हमें cornflour इसमें ऐड कर देना है। ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब सेकंड स्टेप है हमारी सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स हमें इस इस छन्नी से छान लेने हैं। इस यहाँ मैंने मैदा, powder sugar, अब हम इसमें ऐड करेंगे baking powder one and half teaspoon. अब हम नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे beaking soda. इसे हमने अच्छे से छान लिया है स्पैचुला की हेल्प से। अब हम इसे साइड में रख देंगे और हमारे वेट इंग्रेडिएंट्स एक बाउल में ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे butter. थ्री टेबलस्पून मैंने यहाँ पे बटर लिया था, condensed milk, ऑयल। इसे हमें अच्छे से बीट कर लेना है दो तीन मिनट के लिए। देखिए हमारा अच्छे से बीट हो चुका है। अब हम इसमें नेक्स्ट ऐड करेंगे वैनिला एसेंस वन टीस्पून, जो हमने विनेगर लिया था, हाफ टेबल स्पून विनेगर। अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। दूध हमें थोड़ा थोड़ा ऐड करके इसे बीट कर लेना है। देखिए, ये भी हमने दो तीन मिनट के लिए अच्छे से बीट कर लिया था। अब हम इस पर ड्राई इंग्रेडिएंट्स थोड़े थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे और इसे फिर से एक बार बीट कर लेना है। देखिए, हमारा बैटर अब रेडी है। अब हम इसे cake tin में ट्रांसफ़र करेंगे। यहाँ मैंने आठ इंच का cake tin लिया है। अब कोई भी cake tin ना यूज़ करें, मेजर करके आठ इंच का ही cake tin यूज़ करना है ये केक के लिए। इसे अच्छे से टैप कर लेना है दो तीन बार। देखिए, यहाँ मैंने अच्छे से टैप कर लिया है ताकि एयर बाहर निकल जाए और ये पैडल नाइफ़ की हेल्प से हमें इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। cake tin हमारा रेडी है। अब हम इसे कढ़ाई में रख देंगे बेक होने के लिए। हमें टाइम लगेगा thirty five to forty minutes. Thirty five forty minutes होने के बाद ही इसे हमें खोलना है। और हाँ गाइस, इसे बार बार चेक नहीं करना है केक बना है कि नहीं। इसे थर्टी फाइव या फोर्टी मिनट्स के बाद ही हम इसे खोलेंगे। अगर आप इसे चेक करते हो तो केक ख़राब हो सकता है।
थर्टी फाइव मिनट्स हो चुके हैं, अब हम केक को चेक कर लेंगे। देखिए, हमें केक कैसे चेक करना है, एक टूथपिक अंदर डालनी है। अगर उसे केक चिपकता है तो इसका मतलब केक हमारा बना नहीं है। अगर टूथपिक क्लीन निकल गई है तो हमारा केक बेक हो चुका है। और हाँ, इसके साइड्स के कॉर्नर भी केक ने छोड़ दिया है, मतलब इसका केक हमारा परफेक्टली बेक हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। और केक को डीमोल्ड उसको ठंडा होने के बाद ही करना है। अगर आप गरम-गरम केक को डीमोल्ड करोगे तो केक परफेक्टली बाहर नहीं निकलेगा। देखिए, हमारा केक कितना परफेक्टली बेक हो चुका है। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। ये ऐसे ही खाएँ तो भी अच्छा लगता है और बच्चों को भी अच्छा लगेगा। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती हो तो एक लाइक ज़रूर करना। और हाँ, आप अगर चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन क्लिक करना ना भूलें। Thank you.